पूरा करते हैं प्रवारा के लिए विवारा कान पूरा करने के लिए बहुंत ही अच्छा होता है omega 3 गरवस सीसू को भी फैदे मंद होता है हाट संबंदी बीमारियों के लिए भी जबर्जस्त है हाट का खत्रा कम हो जाता है omega 3 किसी लेने से मुटापा में भी लाब दायक होता है हमारे आखों के लिए भी जबर्जस्त है omega 3 और high BP जैसे हमस्या को भी कम करता है समानसिक विकार में भी फैदे मंद होती है केंसर को रोकने में भी या फैदे मंद है लीवर के फैट को भी कम करता हो है है समझ आज सी रोप्थाम में भी सहायक होती हड़ी हम जो रोखंगे रोप्थाम में भी मददगार है सांथियो देख सकते हो यहां पास सेल्थ बेनीफिट्स आप ओमेगा थ्री है क्या है परकितिक हर्मोन रिप्लेस्मेंट है यहां पास देख सकते हो ब्रेंड फॉंसन है हमारी आखों के लिए है ज्वैंड के लिए है हेल्दी स्कीन के लिए भी बहुत जबरजस्त है को मजबूत करता है हमारा लंग से हाट से इन सब्सक्राइब के लिए बहुत ही जबरजस्त और हमारी गर्वस्त महिला है इसी सब्सक्राइब लोग के लिए भी जबर्जस्त तरीके से हमें फायदे मंद करती है वहां तक ही हमारे हैट को भी काम करने में मददगार साबीद होती है अमेगा थ्री बेनी फिट फारी स्कीन मैं बोली ना कि हमारी स्कीन के लिए भी जबर्जस्त तरीके से फायदे मंद होता है जैसे कि लिए हम स्कीन में पानी की कमी हो जाती है या रुखा पना जाता है तो उसमें भी सुधार करते हैं सब्सक्राइब निजाद पासकते हैं सब्सक्राइब बन जाते हैं इसको भी हाइडरेट होने से भी हमारा को बचाते हैं साथ ही साथ क्या है उम्र के में को भी कम करने में मददगार होती है ओमेगा थ्री ओमेगा थ्री फैटी एसी बेश्ट फूड यहां बस देख सकते है तो यहां विफिन पर कार के मचलियों में ट्री एसी फूड में यहां ओमेगा थ्री फैटी एसी बाया जाता है है ग्रैंड एजार्इट है जो लगार्छ सोया बियों में भी जवर्जस तरीके आँ से त्री फैटी एसीड मिलता है कि यहां भस राया फिच्चर में देख सकते हों ही थब में हमें ओमेगा थृ फी मिलता है मचली के तेल में भी हमें अक्रोट है ऐसीड्र लेट माशनामान मचली है यह बहुंच सारे मचली यह मैं बोलीना की बाओ मचली यहां पास है गोभी में भी हमें अच्छे तरीके से मिलता है यहां तो में क्रॉल मचली है तो जबर जस्त तरीके से हमें अमेगा 3 फैटी एसीड मिलता है अक्रोट है सब चीजों में किते किते क्राम पुर्ण में स्लाइड में दिखाया है आपस भी देख सकते हो शाथियों यहां पास भी ऑमेगा 3 खूट से देक्छे सबसे अच्छा स्रोट क्या है सोया बीन है पालक है अलसी है और क्या ऐक मकल मस होती है हमें जवर्जस्त तरीके से ओमेगा थरी फैटी एसिड मिलती है हम बाहर में कहां अलग-अलग चीजों को खोचते रहेंगे रहेंगे सभी चीज़े मिल जाता हमें बाकी हम हर चीज़े को अग्दम नहीं जिकाई लो क्या है नानुवेज नहीं खाते तो मचलिया नही जवर्जस्त तरीके से ओमेगा थरी फैटी एसिड और हमारे हार्ट को स्वस्त रखने क्ले जवर्जस्त प्रोड़क्टर सांति हो मैं तो लेती हूँ आप सभी ले सकते इसका तो बहुंसी जवर्जस्त आप सभी क्ले की जीजिए इस प्रोड़क्टर के लिए थांक यू इस चोटा सा टॉपिक में बता पाई है आप सभी लोगों को आई होप आप सभी को मैं समझा पाई होंगी मैं अपना चोटा सा परिचाह देती हूँ मैं यूरे का परमान मुगेली गज्जियना और कोंसे विलाउं करती पेसे से एक हाउस वाई हूँ इस सिस्टम में आने स से पहले मैं काफी ओरवेट हो गई थी ओरवेट के चलते मेरे को बहुं सारी धिकते होना इस्टार्ट हो गया था उनमें से मेरे बरड़ लेवल कम था इसनों फिलिया थी सांथी सांथी सांथ मेरे को अस्थमा था और दिन बार मेरे पूरा बाड़ी में दर्दर रहता था तो समा के नाम से मैं बहुत ज़्यादा परसार रहती थी, हर मेने पंदरा दिन में मैं डाक्टर विजिट करती थी, लेकिन एक साम मैं हैपी टू हेल्प का सेशन देखी और मैंने मिम्बर सीप ली, मिम्बर सीप ली तो मुझे जब मेरे स्पॉंसर कोसर मिले, जिसके भापर गाइड लाइन को मैं फालो करते गई तो मेरा 20 केजी वेट लॉस ही हुआ और जैसे ही मेरा वेट लॉस हुआ साथ यो तो मेरा जो भी हैल था इसू था जैसे मेरा बलर लेवल काम था, इसनो फीलिया थी, अस्थमा था, और मेरा बॉडी में आलस पान और दर दर बना रहता वेट और मेरा सब चीजों से मैं निजात पाई हूं, आज मैं हैप्य अनरजेटिक लाइप को जाकर रहीं, साथ-पिय साथ मैं डाक्टर विजिट करती थी, उसमें भी मैं निजात पाई हूं, उसमझो मैं एक साल से डाक्टर विजिट करनाता